यो तो हमारे देश में डरावनी और भूतिय जगहों की कमी नहीं है लेगिन इनमें भी कुछ इतनी डरावनी है कि वहां रात को रुकने पर डर के मारे ना केवल आपकी चीखे निकल सकती है बलकि रूहु भी काप जाती है कई कमजोर दिलवालों की तो यहां पर मौत भी हो चुकी है इसलिए इन जगहों पर सरकार ने रात होते ही जाने पर परतिबंद लगा दिया है आज इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की ऐसी ही कुछ जगहों के बारे में जिसकी जानकारी होना आपके लिए जरूरी है भानगड किला, राजस्थान राजस्थान के अलवर जिले में स्थित भानगड किला भारत का सबसर डरावना स्थान माना जाता है ये जगह पूरी तरीके से खंडर है सोलवी सतापदी में भानगड यहां बसा करता था स्थानिय लोगों के अनुसार एक समय काले जादू में महारत तंत्रिक सिंदु सेवडा नाम के व्यक्ति का दिल यहां की राजकुमारी पर आ गया वो राजकुमारी को वसमे करने के लिए काला जादू का उप्योग करता था लेकिन राजकुमारी को इस बात का पता चल गया और उसने उस व्यक्ति को मरवा दिया लेकिन मरने से पहले उसने भानगड को बरबाद होने का सराप दे दिया और उसके एक महने बाद ही पडोसी राज्य अजब गड ने भानगड पर हमला कर दिया इस लड़ाई में राजकुमारी सहित सारे भानगड वासी मारे गए तब से आज तक भानगड किला विरान है और कहते हैं कि उस लड़ाई में मरने वाले लोगों के भूत आज भी यहां भटकते हैं कई लोगों का कहना है कि आज तक जो भी स्किले में गया वो कभी वापस नहीं लोटा एक समय में ये हिंदूओं के अंतिम संस्कार की जगा हुआ करती थी लेगिन अब ये जगा एकदम विरान रहती है कहा जाता है कि यहां आत्माओं का वास है इसी डर के चलते लोग यहां साम होने के बाद नहीं आते इस्थाने लोग तो अकेले इस बीच पर दोपेर में भी जाने से डरते हैं लोगों का कहना है कि साम को अंधेरा होने के बाद यहां चीखने चिल्लाने की आवाज आने लगती है चीक पुकार की आवज काफी दूर से सुनी जा सकती है कई सैलानी जो रात में यहां घूमने के लिए निकले रहसे मैं तरीके से गायब हो चुके हैं आने लोगों का कहना है कि रात में जो भी यहां घूमने गया वो आपस नहीं आया महल से एक हेरिटेज होटल में तबदिल कोटा के ब्रिजराज भवन पैलेस में एक ब्रिटिस भूत होने की बात सुनी जाती है यहां गार्ट्स को थपड लगने की कई घटनाए घट चुकी है कहा जाता है कि 1857 में सिपाही विद्रोह के समय इस भवन में एक ब्रिटिस रेसिडेंट मेजर चाल्स बूर्टन रहा करते थे विरोधियों ने एक दिन इस पैलेस पर हमला किया चाल्स बूर्टन के दो बेटे भी इस समय इनके साथ थे कुछ सैनिकों के साथ इन्होंने काफी समय तक विद्रोहियों का मुकावला किया लेकिन विद्रोहियोंने इन्हे हरा कर मार दिया इसके बाद से चार्ल्स बूटन की आत्मा यहां भठकने लगी कुछ कर्मचारियों का कहना है कि उन्होंने मेजर की आवाजे भी सुनी है लोग ऐसा मानते हैं कि मेजर की आत्मों को यह है पसंद नहीं कि कोई व्यक्ति काम के समय सोए या सिगरेट पिए भूत प्रेत का नाम लेते ही उरानी हवेली, कबरिस्तान या सुनसान जगहों की तस्वीर मन में आती है लेकिन ये भूत सुनसान में नहीं बलकि एक चॉल के आसपास भटकती है जहां दिन भर लोगों की चेहल पहल बनी रहती है कहा जाता है कि इस चौल के आसपास एक औरत की आत्मा भटकती है जो करीब 25 साल पहले इसी चौल में रहती थी लोगों का कहना है कि एक राज जब ये औरत पानी लेने के लिए आई तो गलती से कुए में गिर गई और कुए में डूबने से उसकी मौत हो गई अब इस कुए को बंद कर दिया गया है तब से उसकी आत्मा यही चौल में घूमती दिख जाती है ऐसा माना जाता है कि अकसर रात को लोगों ने इस प्रेत आत्मा को देखा है लेकिन इस आत्मा को लोग अच्छी आत्मा के तौर पर देखते हैं आज भी लोग उस कुए पर उस प्रेत आत्मा की सांती के लिए प्रात्ना करते हैं सनिवार वाड़ा फोर्ट सनिवार वाड़ा फोर्ट का निर्मान माराठा समराज्य को बुलंदियों पर ले जाने वाले बाजीराव पेश्वाने करवाया था इस्थानने लोग कहते हैं कि इस महल में अब भी आमावस की रात को एक दर्द भरी आवाज आती है यह आवाज उस व्यक्ति की है जिसकी हत्या इस महल में की गई थी कहते हैं हत्या के बाद उसके सव को नदी में बहा दिया गया था प्रचलित कथाओ के नुसर बाजी राओ की मौत के बाद सत्ता के लालच में 18 साल की उमर में नारायन राओ की हत्या इस महल में कर दी गई थी कहते हैं आज भी नारायन राव अपने चाचा रोगोबा को पुकारते हैं उनके चाचा रोगोबा को उनका संरक्षक बनाया गया था माना जाता है कि रोगोबा पूरे सासन पर राच करना चाते थे इसलिए उन्हीं के इसारे पर नारायन राव के हत्या की गई थी 1828 में इस महल में रहस्य मही तरीके से आग लग गई और काफी हद तक महल नश्ट हो गया लेकिन आज भी यहां आने वाले लोगों को भूतहा अनुभूतिया होती है तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसी जगह है जहां आज भी भूतिया घटनाए महसूस की जाती है बस इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेर करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी डिरेक्ट नोटिफिकेशन आपके मुबाइल पर आ जाया करेगी धन्यवाद